Welcome to Learner Bee, I am Shivani Chauhan. Class eighth Hindi Vasant chapter seven Kabir ki sakhiyan. जो नई बुक आई है 2023-24 में, उसके अकॉर्डिंग हम लोग क्वेश्चन आंसर्स देखने वाले हैं। तो देखिए जो पहला क्वेश्चन है, तलवार का महत्व होता है मयान का नहीं, उक्त उदाहरण से Kabir क्या कहना चाहता है स्पष्ट कीजिए। तो देखिए तलवार जिसको हम लोग इंग्लिश में स्वॉर्ड बोलते हैं, उसको मयान में रखा जाता है, यानी कि एक उसकी कवरिंग होती है जिसमें रखा जाता है। तो जो तलवार है उसकी इंपॉर्टेंस होती है, ना कि उसकी कवरिंग की। तो आंसर में हम लोगों को कैसे लिखना है, तलवार का महत्व होता है मयान का नहीं। से Kabir ये कहना चाहते हैं कि असली चीज़ की कद्र की जानी चाहिए, दिखावटी वस्तु का कोई महत्व नहीं होता। इसी प्रकार किसी व्यक्ति की पहचान अथवा उसका मोल उसकी काबिलियत के अनुसार तय होता है, ना कि कुल, जाति, धर्म आदि से। उसी प्रकार ईश्वर का भी वास्तविक ज्ञान जरूरी है। ढोंग आडंबर तो म्यान के समान निरर्थक है, असली ब्रह्म को पहचानो और उसी को स्वीकारो। तो जो Kabir है ना, वो ये कहना चाहते हैं कि ढोंग करना मतलब चमकती हुई चीज़ों की तरफ कई बार हम लोग अट्रैक्ट हो जाते हैं ना पैकेजिंग देख करके कि भाई कितना सुंदर पैकेट है, चाहे सामान उसमें दो रुपए का ना हो, बिल्कुल ही बेकार सामान हो। तो हमें क्या करना है, हमें सामान की वैल्यू को समझना है, ना कि पैकेजिंग की। अगर हम इसको इंसान पर लगाएँ तो एक ह्यूमन का बिहेवियर कैसा है उसकी तरफ हमें इंपॉर्टेंस देनी चाहिए, ना कि वो दिखने में कैसा है। आई बात समझ में? क्वेश्चन नंबर टू है, पाठ की तीसरी साखी जिसकी एक पंक्ति है, मनुआ तो दसु दिसी फिरे यह तो सुमिरन नाही, के द्वारा Kabir क्या कहना चाहते हैं? तो देखिए इसका आंसर है, Kabir जी इस पंक्ति के द्वारा ये कहना चाहते हैं कि भगवान का स्मरण एकाग्रचित्त होकर करना चाहिए। इस साखी के द्वारा Kabir केवल माला फेर कर ईश्वर की उपासना करने को ढोंग बताते हैं। तो Kabir कहते हैं कि माला तो कोई भी फेर सकता है, मगर एकाग्रचित्त होकर, यानी कि कंप्लीट फेथ कंसंट्रेशन के साथ अगर हम ईश्वर की भक्ति करते हैं तो वही असली भक्ति है, ना ही दिखावटी भक्ति। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, Kabir घास की निंदा से क्यों मना करते हैं? घास, घास का मतलब यहाँ पर बोला गया है जो ग्रास है ना, ज़मीन पर होती है, जिसको हम सबसे ज़्यादा शायद तुच्छ चीज़ मानते हैं, सबसे छोटी चीज़ जिसको मानते हैं, उसकी बुराई करने से Kabir ने क्यों मना किया है? पढ़े हुए दोहे के आधार पर स्पष्ट कीजिए। तो देखिए इसका आंसर है, घास का अर्थ है पैरों में रहने वाली तुच्छ वस्तु, यानी कि जिसकी हम कोई वैल्यू नहीं समझते हैं, ऐसी चीज़। Kabir अपने दोहे में उस घास तक की निंदा करने से मना करते हैं जो हमारे पैरों के तले होती है। Kabir के दोहे में घास का विशेष अर्थ है। यहाँ घास दबे कुचले व्यक्तियों का प्रतीक है।
Kabir के दोहे का संदेह, सॉरी, Kabir के दोहे का संदेश यही है कि व्यक्ति या प्राणी चाहे वह जितना भी छोटा हो उसे तुच्छ समझकर उसकी निंदा नहीं करनी चाहिए। हमें सबका सम्मान करना चाहिए, मतलब हमें सबको रिस्पेक्ट देनी चाहिए, इररिस्पेक्टिव ऑफ कि आप उसको, कई बार हम कहते हैं ना कि नहीं ये तो छोटा आदमी है, ये तो ये है, ये तो गरीब है, ये तो पढ़ने में अच्छा नहीं है, इसका तो ये चीज़ में अच्छा नहीं है, तो हमें इसकी रिस्पेक्ट नहीं करनी है, हमें इसे फ्रेंड नहीं बनाना है। बहुत गलत बात है ये। सबकी इक्वल रिस्पेक्ट करनी चाहिए हम लोगों को, यही एक अच्छा कर्म होता है। क्वेश्चन फोर है, मनुष्य के व्यवहार में ही दूसरों को विरोधी बना लेने वाले दोष होते हैं। यह भावार्थ किस दोहे से व्यक्त होता है? यानी कि हम लोगों को दुश्मन बना लेते हैं अपने ही कारण। जग में बैरी कोई नहीं जो मन शीतल होए, या आपा को डारी दे दया करे सब कोई। हमारा मन साफ नहीं होता इसीलिए हमारे दुश्मन बनते हैं। आई बात समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन है, या आपा को डारी दे दया करे सब कोई, ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए। इन दोनों पंक्तियों में आपा को छोड़ देने या खो देने की बात की गई है। आपा किस अर्थ में प्रयुक्त हुआ है? क्या आपा स्वार्थ के निकट, निकट का अर्थ है या घमंड का? आपा यानी कि आप, you, yourself, और एक आपा है, आपा एक होता है गुस्सा। तो दो तरीके से सेम ही शब्दों का इस्तेमाल किया गया है। इन दो पंक्तियों में आपा को छोड़ देने की बात की गई है। यहाँ आपा अहंकार के अर्थ में प्रयुक्त हुआ है, आपा घमंड का अर्थ देता है। घमंड हो गया, प्राउड कि हम ही सबसे बड़े हैं, हमसे ऊंचा कोई नहीं है। इस तरीके की जो भावना होती है ये हमें छोड़ देनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपके विचार में आपा और आत्मविश्वास में तथा आपा और उत्साह में क्या कोई अंतर हो सकता है? स्पष्ट कीजिए। तो आपा और आत्मविश्वास में तथा आपा और उत्साह में अंतर हो सकता है। आपा और आत्मविश्वास, आपा का अर्थ है अहंकार, जबकि आत्मविश्वास का अर्थ है अपने ऊपर विश्वास, यानी कि सेल्फ कॉन्फिडेंस। आपा और उत्साह, आपा का अर्थ है अहंकार, जबकि उत्साह का अर्थ है किसी काम को करने का जोश, एक तरह की मतलब एनर्जी, वो भी आपा ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन है, सभी मनुष्य एक ही प्रकार से देखते सुनते हैं पर एक समान विचार नहीं रखते। सभी अपनी अपनी मनोवृत्तियों के अनुसार कार्य करते हैं। पाठ में आए Kabir की किस साखी से उपयुक्त पंक्तियों के भाव मिलते हैं? एक समान होने के लिए आवश्यक क्या है, लिखिए। तो देखो, मनुष्य के एक समान होने के लिए सभी की सोच, मतलब सबकी सोच का एक समान होना आवश्यक है। हम लोग क्या करते हैं कि दिखावे की तरफ काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं और जो चीज़ें हमें ऐसा लगता है जैसे कि इसकी अर्निंग कम है, स्पेशली आज का जो समाज है उसमें पैसा ही सबसे बड़ी चीज़ हो गई है, राइट। तो जो पैसा ज़्यादा कमा रहा है हम उसको रिस्पेक्ट भी ज़्यादा देते हैं, जो पैसा कम कमा रहा है हम कहते हैं कि ये इंसान तो वर्दी नहीं है चीज़ों के लिए, तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा गलत है। तो आवत गारी एक है उल्टत होई अनेक, कह Kabir नहीं उलटिए वही एक की एक। यानी कि हमको समान सोच रखनी चाहिए हर किसी चीज़ के लिए, हर किसी इंसान के लिए। क्वेश्चन एट है, Kabir के दोहों को साखी क्यों कहा गया है? तो Kabir के दोहों को साखी इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनमें श्रोता को गवाह बनाकर साक्षात ज्ञान दिया गया है। Kabir समाज में फैली कुरीतियों, जातीय भावनाओं और ब्राह्म आडंबरों को इस ज्ञान द्वारा समाप्त करना चाहते हैं। ब्राह्म आडंबर यानी कि बहुत ज़्यादा वाइड स्प्रेड फैले हुए ना जो बिलीव्स होते हैं कि ऐसे करना चाहिए, ऐसे नहीं करना चाहिए, ऐसे करने से ना ये बुरा हो जाएगा, ये बुरा हो जाएगा, निगेटिविटी जो दुनिया में संसार में फैलाई हुई है ना, इसको ख़त्म करने की बात करते हैं। और साखी क्यों कहा जाता है Kabir के दोहों को? क्योंकि जो वहाँ बैठे Kabir क्या करते थे, प्रवचन मतलब एक तरह से बातें बताते थे अपनी, लोग उनकी बातें सुनते थे, तो उनको ज्ञान दिया करते थे अपनी बातों से Kabir, इसलिए इसको साखियाँ कहा जाता है। तो यही क्वेश्चन आंसर्स थे। वीडियो पसंद आया है तो like, share and subscribe. Thank you so much.